Hello friends, welcome to back my YouTube channel. अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना एवं प्रेस द बेल आइकन और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आज हम परीक्षा बोध एवं मॉडल पेपर से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं, जो बार बार क्वेश्चन रिपीट होते जा रहे हैं, जो हर बार क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं सोशल साइंस के पेपर में। तो सबसे जो अति लघुत्तरीय के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो लेके आया हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस की क्रांति के दो परिणाम बताइए। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रांस की क्रांति के दो परिणाम निम्न हैं। तो आपको ये एक नोट बनाकर अच्छे से इनको लिख लेना है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एकदम बता रहा हूँ, जो 100 परसेंट चांसेस हैं पेपर में आने के। तो फ्रांसीसी क्रांति के दो परिणाम निम्न हैं। तो जो फर्स्ट है, फ्रांसीसी क्रांति ने पुराने राजशाही आदेश पर सवाल उठाए और एक लोकप्रिय राष्ट्रवाद के विकास को प्रोत्साहित किया। फिर जो सेकंड पॉइंट है, आपको ये देख सकते हैं, आपको ये नोट बनाकर अच्छे से लिख लेना है। फिर जो सेकंड पॉइंट है, फ्रांसीसी क्रांति ने पितृभूमि, नागरिक और फ्रांसीसी लोगों के बीच एक नया फ्रांसीसी ध्वज जैसा विचार दिया। इसने सभी नागरिकों के लिए एक समान कानून के साथ केंद्रीकृत प्रशासनिक प्रणाली की शुरुआत की। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोप में राष्ट्रवाद के कारण थे। तो यूरोप में राष्ट्रवाद के कारण थे, तो राष्ट्रवाद के उदय के कारण नए मध्य वर्ग का उदय तथा उदारवादी विचार का, विचारधारा का प्रसार था। आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से नोट कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर जो नेक्स्ट है, उदारवादी राष्ट्रवाद से आप क्या समझते हैं? तो 19वीं शताब्दी के आरंभ में राष्ट्रीय एकता के विचार उदारवादी विचारधारा से अधिक जुड़े थे। उदार, उदारवादी व्यक्ति के लिए स्वतंत्रता और कानून के समक्ष समानता प्रदान करना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मनी एकीकरण कब और कैसे हुआ? और फिर जो इसमें अथवा में भी पूछ सकता है, जनवरी एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका था? और एक क्वेश्चन यहीं से इस तरह भी घुमाकर पूछ सकता है, जर्मनी राष्ट्र का प्रथम सम्राट कौन घोषित किया गया? तो आपको किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछे तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। तो इसका आंसर आप यहाँ पर देख सकते हैं, 1848 ईस्वी में जर्मन संप्रदाय के विभिन्न क्षेत्रों को मिलाकर निर्वाचित संसद द्वारा नियंत्रित राष्ट्र राज्य बनाने का प्रयास किया गया था। प्रसार ने राष्ट्रीय एकीकृत आंदोलन का नेतृत्व किया। प्रसार के मुख्यमंत्री ऑटो वान बिस्मार्क को इस प्रक्रिया का जनक माना जाता है। विलियम प्रथम को जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था। अब फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण में प्रसिद्ध व्यक्तियों के नाम लिखिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में पूछ चुका है, तो आपको अच्छे से इसको याद कर लेना है। इटली के एकीकरण में प्रसिद्ध व्यक्ति थे ज्यूसेपे में मेलिसिन काउंटी कैबिलो, आपको ये लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी द्वारा चलाए गए किन्हीं दो आंदोलनों के नाम लिखिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ होने के क्या कारण थे, कोई दो कारण लिखिए। तो आपको ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में पूछा जा चुका है। मैं एकदम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, आप इसे जल्दी से एक नोट बनाकर नोट कर लीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए and press the bell icon, ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो इसका आंसर है जो असहयोग आंदोलन एक वर्ष 1921-22 तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन वर्ष 1930-34 महात्मा गांधी द्वारा प्रारंभ किया गया। दो प्रमुख आंदोलन थे। तो जो सब प्रमुख आंदोलन थे वो होने के कारण थे। सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ होने के क्या कारण थे, और इसमें बता देना कि दो कारण थे, दो आंदोलन थे, एक असहयोग आंदोलन, एक सविनय अवज्ञा आंदोलन। फिर जो होने के कारण थे, सविनय अवज्ञा होने के कारण थे, होने के कारण निम्नलिखित हैं। ब्रिटिश सरकार ने ब्रिटिश सरकार ने भारत में सविनय अवज्ञा निर्माण हेतु संवेदनी बैठक में प्रेरित नेहरू नेहरू रिपोर्ट को अस्वीकार कर दिया था। फिर जो सेकंड है, ब्रिटिश सरकार ने कांग्रेस की पूर्ण स्वराज्य की मांग अस्वीकार कर दी थी। आपको ये दो कारण लिख देना है। फिर जो नेक्स्ट है, साइमन कमीशन का गठन क्यों किया गया था, तो ये भी बहुत बार इम्पोर्टेंट पूछा जा चुका है। फिर तो इसका आंसर आपको यहाँ पर देख सकते हैं, साइमन कमीशन जॉन साइमन के अंतर्गत गठित किया गया था। इसका उद्देश्य भारत में संवैधानिक व्यवस्था के कांटों की समीक्षा करना और सुझाव देना था। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठवां क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध में किस प्रकार के हथियार का प्रयोग किया गया था? ये भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है, तो आप इसको भी अच्छे से नोट कर लीजिए। प्रथम विश्व युद्ध में पहली बार आधुनिक हथियारों का प्रयोग किया गया था, जिसमें मशीन गन, टैंक, हवाई जहाज, रासायनिक हथियार आदि शामिल थे। अगर इससे पहले अगर चैनल पे इससे पहले की वीडियो आपने नहीं देखी ऑब्जेक्टिव के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसे भी देख लीजिए। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसाधन नियोजन से आप क्या समझते हैं? तो संसाधन नियोजन से आशय उपलब्ध उपलब्ध संसाधनों से की पहचान और मात्रा के साथ साथ उसके उचित विकास से है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्रमांक दस का आंसर है, बहुउद्देशीय परियोजना क्या है? बहुउद्देशीय परियोजना को स्वतंत्र के पश्चात शुरू किया गया था। इस परियोजना का उद्देश्य नदी के जल को संग्रहित करके जल संसाधनों का समुचित प्रबंध विकसित करना है।
फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबी और खरीफ ऋतु की मुख्य फसलों के नाम लिखिए। ये एकदम वेरी important question है, इसे आप जरूर याद कर लीजिए। तो रबी की फसलें एक प्रकार से और पूछ सकता है, रबी और खरीफ फसल की अंत में क्या अंतर है, आपको ये भी याद करके रखना है। तो रबी फसलें कौन कौन सी है? गेहूं, जौ, मटर, चना, सरसों आदि। फिर जो खरीफ की फसलें हैं, चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, दालें, मूंगफली इत्यादि। फिर जो नेक्स्ट है, फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्मदा बचाओ आंदोलन पर टिप्पणी लिखी। तो जो फर्स्ट है, तो ये भी बहुत ही important question है, इसको भी आप लिख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। फर्स्ट पॉइंट है, आंदोलन गैर सरकारी संगठन द्वारा संचालित। आपको ये पूरे पॉइंट अच्छे से नोट कर लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश में जल का अभाव दिन प्रतिदिन क्यों बढ़ता जा रहा है, कारणों की सूची तैयार करें। तो फर्स्ट है, भारत मानसूनी जलवायु का देश है। कई बार मानसून असफल होने से जल का अभाव बढ़ रहा है। सिंचाई के जल की मांग तीव्र वृद्धि हो रही है। थर्ड है, औद्योगिक क्रियाओं के कारण भूमिगत जल स्तर का गिरना। फोर्थ है, शहरीकरण की गति में वृद्धि के कारण जल संसाधनों पर बढ़ता दबाव। फिर फाइव है, बढ़ती जनसंख्या की आवश्यकताओं को पूरा करने के कारण। आपको ये सभी पॉइंट अच्छे से नोट कर लेना है। तो जो नेक्स्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विनिर्माण उद्योग को भारत के आर्थिक विकास के रीढ़ की हड्डी क्यों माना जाता है? तो जिस तो इसका आंसर है, जिस प्रकार शरीर का आकार रीढ़ की हड्डी से मिलता है, उसी प्रकार एक देश की अर्थव्यवस्था के आर्थिक विकास के मुख्य आधार विनिर्माण उद्योग है। कृषि के आधुनिकीकरण में सहायक। फिर दूसरा, द्वितीय तृतीय सेवा में रोजगार उपलब्ध कराते हैं। फिर तीसरा है, विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है। चौथा, बेरोजगारी और गरीबी को दूर करने में सहायक। राष्ट्रीय धन में वृद्धि। आपको ये सभी पॉइंट लिख लेना है। जो छठवां है यहाँ पर देख सकते हैं, छठवां पॉइंट दैनिक आवश्यकताओं को पूरा करना। तो फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन उद्योग के सम्मुख कौन सी चुनौतियां हैं? तो चीन चीनी उद्योग के सम्मुख कौन सी चुनौती है वो आपको लिख लेना है। बहुत ही important question है। यह उद्योग मौसमी प्रकृति का है, छोटी अवधि का होता है। गन्ने का उत्पादन प्रति हेक्टेयर कम है। पुरानी मशीनों का होना, खोई का अधिकतम इस्तेमाल ना कर पाना, परिवहन के साधनों के असमक्ष होने के कारण गन्ने का समय पर कारखाने में ना पहुंचना। आपको ये लिख लेना। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूती वस्त्र उद्योग के सामने कौन कौन सी समस्या है? ये बहुत बहुत important question है जो बार बार पूछा जा चुका है। तो आपको समझ कौन सी समस्या, पुरानी और प्रत्येक परंपरागत तकनीक, लंबे रेशे वाली कपास की पैदावार का कम होना, नई मशीनें का अभाव, कृत्रिम वस्त्र का उद्योग में प्रतिस्पर्धा, अनियमित बिजली की आपूर्ति। आपको ये पॉइंट लिख देना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश के।
हमारे देश के लिए सीमेंट उद्योग का विकास अति महत्वपूर्ण है, क्यों? तो भवन, फैक्ट्रियाँ, सड़क, पुल, बांध और घर आदि का निर्माण करने के लिए आवश्यक है। आपको अच्छे से इन प्रश्नों को नोट कर लेना है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तम गुणवत्ता वाले सीमेंट का उत्पादन करना अफ्रीका के देशों में मांग रहती है, आपको ये लिख लेना है, ठीक है। फिर जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूट उद्योग किन चुनौतियों का सामना कर रहा है? तो कृत्रिम रेशाओं से चीज़ बनने बनाने लगी और कृत्रिम रेशाओं से बनी चीज़ें सस्ती होती हैं। जूट की खेती पर व्यय बहुत हो जाता है। विदेशी स्पर्धा का मुकाबला बाजार में चुनौती के रूप में खड़ा है। बंगाल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चुनौती के रूप में खड़ा है। आपको ये सभी पॉइंट अच्छे से लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का आर्थिक विकास में योगदान का वर्णन कीजिए। तो जो सूचना तो रोजगार उपलब्ध करवाता है। फिर जो नेक्स्ट है, विदेशी मुद्रा अर्जित करना, कार्यरत महिलाओं की संख्या में वृद्धि हुई, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का निरंतर विकास ही रहा है। सॉफ्टवेयर प्रयोग पार्क विशेषज्ञों को एकल विंडो तथा सेवा तथा उच्च आंकड़े संचार उपलब्ध प्रदान करते हैं। आपको ये सभी पॉइंट अच्छे से लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट है, उद्योग के विभिन्न वर्गीकरण कौन से हैं? तो उद्योग के विभिन्न वर्गीकरण कौन से, तो आपको लिखना है श्रमिक की संख्या के आधार पर, उत्पादों के आधार पर, कच्चे माल की प्रकृति के आधार पर, स्वामित्व के आधार पर। आपको ये पॉइंट दिए गए हैं, आपको इसकी डिटेल लिख लेना है। अगर आपको नहीं मिल रही है तो हमें कमेंट करके बताएं, हम इसकी आंसर शीट की पीडीएफ जल्द ही प्रोवाइड करा देंगे। तो इसकी आंसर शीट आपको कहाँ पे, टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिए। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्रों के उद्योगों में अंतर लिखिए। तो आपको इससे लिख लेना है, सार्वजनिक क्षेत्र वे वे उद्योग जिनका स्वामित्व राज्य सरकार व केंद्र सरकार के किसी संगठन के पास, उदाहरण के भारतीय ले भिलाई, दुर्गापुर आदि के लोहे और इस्पात के उद्योग, जहाज निर्माण का उद्योग आदि। आपको फिर निजी क्षेत्र के उद्योग, आपको ये दोनों अंतर आपको अच्छे से लिख लेना है। तो फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के अधिकांश अधिकांश जूट मिलें पश्चिम बंगाल में क्यों स्थित है? बहुत ही important question है, इसके पहले वाला भी ये वाला भी आप अच्छे से इनको नोट कर लीजिए। पश्चिम बंगाल पटसन का घर है, भारत में सबसे अधिक पटसन इसी राज्य में पैदा होता है। फिर जो नेक्स्ट है, इस उद्योग की पानी की बहुत अधिक आवश्यकता पड़ती है जो हुगली नदी पर्याप्त मात्रा में मिल जाता है। फिर जो नेक्स्ट है, कोयले और लोहे, कोयले और लोहे लोहा जो इस उद्योग के लिए आवश्यकता होता है वे पास ही रानीगंज के खानों में से प्राप्त होता है। आपको ये पूरे पॉइंट अच्छे से लिख लेना है। मैं आशा करूंगा कि आपके आपके पूरे 80 के 80 अंक आपको मिल सकें। तो चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हम आपकी हर प्रकार से मदद करेंगे। एवं आपको बता दीजिए कमेंट करके कि आपको किस सब्जेक्ट पे आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चाहिए। इसकी कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो तो हमें कमेंट करके बताएं एवं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इससे पहले की वीडियो आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।